नमस्कार, आज के हिंदी समाचार में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले मुख्य समाचार। संयंत्र के कर्मी समूह को सीईओ RSP का आह्वान, उत्कृष्टता के सफ़र को जारी रखें। SAIL RSP द्वारा राष्ट्रीय एकता दिवस के अवसर पर छात्रों के लिए वाद विवाद प्रतियोगिताएं आयोजित। और SAIL RSP द्वारा चलाए जा रहे स्कूल में छात्रों के लिए सतर्कता जागरूकता सप्ताह के उपलक्ष्य में प्रतियोगिता आयोजित। अब समाचार विस्तार से। इस्पात संयंत्र RSP के मुख्य कार्यपालक अधिकारी सीईओ श्री दीपक चट्टराज ने अक्टूबर 2020 के महीने के दौरान संयंत्र के शानदार निष्पादन के लिए बधाई देते हुए विभागाध्यक्षों तथा कार्मिकों से भेंट मुलाकात के दौरान इस बात पर जोर दिया कि वे उत्कृष्टता के सफ़र को जारी रखें। सीईओ के साथ कार्यपालक निदेशक वर्क्स श्री पी के दास, कार्यपालक निदेशक कार्मिक एवं प्रशासन श्री राजवीर सिंह, कार्यपालक निदेशक परियोजनाएं श्री पंकज कुमार, मुख्य महाप्रबंधक प्रभारी MM and marketing Shri C R Mahapatra, मुख्य महाप्रबंधक वित्त एवं लेखा श्री प्रवीण निगम और RSP के अन्य वरिष्ठ अधिकारीगण ने 2 नवंबर को blast furnace 5, SMS 2, R and C laboratory विभागों का दौरा किया। अक्टूबर 2020 में रिकॉर्ड हॉट मेटल उत्पादन के लिए उन्होंने ब्लास्ट फर्नेस के साथ साथ sinter plant, raw material handling plant, coke oven और CDC services, captive power plant, energy management department, power distribution, utility और आरसीएम जैसे संबंधित विभागों को भी सम्मानित किया। अक्टूबर 2020 में सर्वश्रेष्ठ क्रूड स्टील उत्पादन का आंकड़ा SMS 1, SMS 2, calcining plant 2, oxygen plant, crane maintenance, refractory engineering सेवा, इंस्ट्रूमेंटेशन और ऑटोमेशन, एलडीबीपी।
मैकेनिकल विभाग जैसे इकाइयों का एकीकृत दलगत प्रयासों और एसएमएस कर्मी समूह के दृढ़ संकल्प और प्रयासों से संभव हो पाया है। सीईओ ने संबंधित विभाग के मुख्य महाप्रबंधक और विभागाध्यक्षों को गुलदस्ता और मिठाई भेंट की। उत्कृष्ट विक्रय योग्य इस्पात उत्पादन के आंकड़ों के लिए उन्होंने traffic and raw material, PPC, quality hot strip mill, plate mill, new plate mill, CRM, special plate plant, pipe plant, roll shop जैसी इकाइयों की सराहना की। इस अवसर पर बोलते हुए श्री चट्टराज ने बाजार में बेहतर मुनाफा हासिल करने के लिए उत्पादन लागत को कम करने पर जोर दिया। उन्होंने बिजली, कोयला और कोक और ऊर्जा जैसे महत्वपूर्ण संसाधनों को युक्तिसंगत बनाने पर भी ध्यान केंद्रित किया। कर्मी समूह को प्रक्रिया अनुकूलन और लागत में कमी लाने के लिए अधिक योगदान देने का आग्रह करते हुए उन्होंने कहा कि यह RSP को इस्पात उद्योग में सबसे अच्छा संयंत्र बना देगा। श्री दास ने कर्मचारियों से और अधिक प्रयास करने और निर्धारित लक्ष्यों को पूरा करने के लिए तत्पर रहने का आग्रह किया। उन्होंने सड़क सुरक्षा और एसओपी और एसएमपी का पालन करने पर भी जोर दिया, जिससे दुर्घटनाओं के प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कारणों से बचा जा सके। श्री सिंह ने कर्मी समूह को बधाई दी और संबंधित विभागों को इस उत्कृष्ट उपलब्धि को हासिल करने के लिए उनके संयुक्त प्रयास की सराहना की। अपने संबोधन में श्री कुमार ने रिकॉर्ड तोड़ प्रदर्शन दर्ज करने और अच्छे कार्यों को बनाए रखने के लिए कर्मचारियों की प्रशंसा की। श्री महापात्र ने भी कर्मी समूह को बधाई दी और विभिन्न विभागों के दलगत कार्यों की सराहना की, जबकि श्री निगम ने कर्मी समूह से अवसर का उपयोग करने और संयंत्र को अधिक ऊंचाई तक ले जाने के लिए प्रेरित किया। सेल राउरकेला इस्पात संयंत्र के Ispat English medium school sector 20 के एथिक्स क्लब द्वारा 30 अक्टूबर को छात्रों के लिए एक ऑनलाइन वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। आईईएमएस सेक्टर 20 के प्रिंसिपल डॉक्टर बी कौरा ने पुरस्कार वितरण समारोह की अध्यक्षता की और प्रतियोगिता के विजेताओं को पुरस्कार प्रदान किए। इस अवसर पर IEMS sector 18 junior section के हेडमिस्ट्रेस सुश्री सुश्रिता दास, अन्य शिक्षक और प्रतियोगिता के विजेतागण उपस्थित थे। नौवीं कक्षा के साई कृष्ण पंडा को प्रथम पुरस्कार मिला, जबकि कक्षा दसवीं की प्रतीक्षा स्वाई और कक्षा दसवीं की श्वेता बला ने क्रमशः द्वितीय एवं तृतीय पुरस्कार हासिल किए। प्रतियोगिता का विषय था राष्ट्रीय एकता की दिशा में सरदार वल्लभ भाई पटेल का योगदान। इस कार्यक्रम में कुल चौदह छात्रों ने भाग लिया। प्रतियोगिता का आयोजन आईईएमएस सेक्टर 20 द्वारा किया गया था।
सेल राउरकेला इस्पात संयंत्र के, के सतर्कता विभाग द्वारा सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2020 के उपलक्ष्य में Ispat English medium school sector 20 में चित्रकला और क्विज प्रतियोगिता आयोजित की गई। मुख्य महाप्रबंधक सतर्कता तथा S C V O Shri A C Rathi और महाप्रबंधक नगर सेवा शिक्षा श्री मनोज अग्रवाल ने पुरस्कार वितरण समारोह की अध्यक्षता की और 28 अक्टूबर को इस कार्यक्रम के विजेताओं को पुरस्कार प्रदान किए। इस अवसर पर आईईएमएस सेक्टर 20 के प्राचार्य डॉक्टर बी कर, आईईएमएस सेक्टर 18 जूनियर सेक्शन की हेडमिस्ट्रेस सुश्री सुष्मिता दास, स्कूल के शिक्षक और छात्र उपस्थित थे। समारोह का आयोजन कोविड 19 के दिशा निर्देशों का पालन करते हुए किया गया था। 22 अक्टूबर को ऑनलाइन आयोजित क्विज प्रतियोगिता में कुल 78 छात्रों ने भाग लिया। सहायक महाप्रबंधक एचआरडी सेंटर श्री के के जायसवाल के सहयोग से सुश्री सुष्मिता दास ने इस ऑनलाइन कार्यक्रम का संचालन किया। इसी प्रकार 20 अक्टूबर को आयोजित चित्रकथा इसी प्रकार 20 अक्टूबर को आयोजित चित्रकला प्रतियोगिता में ग्रुप अ में शामिल कक्षा तीन से पाँच के सैंतालीस छात्रों ने मेरी माँ की मदद करना विषय पर चित्र बनाए, जबकि ग्रुप बी में कक्षा छः से दस के 35 छात्रों ने सभी के लिए सम्मान विषय पर चित्रकला की। इस कार्यक्रम का प्रबंधन और संचालन आईईएमएस सेक्टर 20 द्वारा किया गया था। इसी के साथ आज के हिंदी समाचार यहीं समाप्त होते हैं। नमस्कार।